नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा में बदला जाएगा प्रश्न पत्रों का pattern. Jharkhand academic council JAC board बदलाव के दौर से गुजर रहा है। लगातार नए प्रयोग किए जा रहे हैं। मैट्रिक और इंटर के अलावा कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा में भी प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव की बात कही जा रही है। इससे पूर्व वर्ष 2020 में भी प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव किया गया था। इसके बाद वर्ष 2021 में परीक्षा नहीं हुई थी। वहीं वर्ष 2022 में फिर पैटर्न का बदलाव किया गया था। एक बार फिर वर्ष 2023 सत्र के लिए दसवीं व बारहवीं की परीक्षा पैटर्न में बदलाव के संकेत दिए गए हैं। नए सत्र 2023-24 से इसे लागू करने की कयास भी लगाए जा रहे हैं। इसे लेकर पूरी तैयारी भी कर दी गई है। हालांकि जैक बोर्ड पदाधिकारी ने इस बात का खुलासा नहीं किया है कि कोई नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं अंदर खाने की रिपोर्ट यह है कि नए सत्र से पैटर्न में बदलाव कर दिया जाएगा। बताया गया है कि वर्ष 2022 की तरह परीक्षा दो टर्म में ली जाएगी, लेकिन प्रश्न पत्र का पैटर्न अलग रहेगा। कुर्मी समाज का आंदोलन को लेकर आज भी 22 ट्रेनें रद्द। दक्षिण पूर्व रेलवे के कुस्तौर और नीमडीह के बीच कुर्मी आदिवासी समाज का रेल रोको आंदोलन आज तीसरे दिन भी जारी है। बड़ी संख्या में लोग रेलवे ट्रैक पर उतरकर आंदोलन कर रहे हैं। इस वजह से एक दर्जन ट्रेनें रद्द कर दी गई है। इसमें धनबाद से खुलने वाली ट्रेन भी शामिल हैं। सुबह धनबाद से टाटा जाने वाली स्वर्ण रेखा एक्सप्रेस को रद्द कर दी गई, जिस वजह से अब शाम में रद्द रहेगी। सुबह खुलने वाली झाड़ग्राम धनबाद मेमू रद्द रहने से अब दोपहर में धनबाद से भी रद्द रहेगी। वहीं गोमो से चलने वाली गोमो चक्रधरपुर एक्सप्रेस भी रद्द है। आसनसोल जसीडीह होकर चलने वाली टाटा दानापुर एक्सप्रेस को दोनों ओर से रद्द कर दिया गया है। टाटा होकर चलने वाली भुवनेश्वर नई दिल्ली राजधानी समेत इस रूट के अन्य ट्रेनें के मार्ग में फेरबदल किया गया है। 30 नवंबर से आंदोलन, बिहार, Jharkhand, बंगाल, उड़ीसा का सभी मार्ग होगा प्रभावित। अभी आदिवासी का दर्जा पाने के लिए कुर्मी समाज का रेल रोको आंदोलन खत्म भी नहीं हुआ था कि आदिवासी सेंगेल अभियान नामक संगठन ने sarna dharma code के लिए रेल चक्का जाम करने की चेतावनी दे दी है। संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष व मयूरभंज के पूर्व सांसद साल खान मुर्मू ने बताया है कि 20 सितंबर को उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में आदिवासी सेंगेल अभियान ने sarna dharma code की मान्यता के लिए एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। वहां घोषणा की गई है कि sarna dharma code की मान्यता जल्द ही दी जाए, अन्यथा 30 नवंबर 2022 को पांच राज्यों Jharkhand, बंगाल, बिहार, उड़ीसा व असम में एक दिवसीय रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। भारत सरकार को अल्टीमेटम दिया गया है कि 20 नवंबर तक सरना धर्म को मान्यता प्रदान करे, सकारात्मक पहल का संकेत दे या वार्ता शुरू करे।
उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का समर्थन किया बीजेपी विधायक ढुल्लू महतो। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति को यूं ही हेमंत सरकार का मास्टर स्ट्रोक नहीं कहा जा रहा। सरकार की यह नीति विपक्षियों को न उगलने और न ही निगलने बन रही है। जिस मुद्दे पर विपक्ष के नेता हेमंत सरकार को घेर रहे थे, अब उन्हीं मुद्दे पर सरकार ने ऐसा कार्ड खेला है कि विपक्ष हक्का बक्का है। बहरहाल अब तक इस मुद्दे पर चुप्पी साधे भाजपा के बाघमारा विधायक ढोलू महतो ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर तय की गई स्थानीय नीति और ओबीसी के सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का समर्थन कर दिया है। बुधवार को राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो उनके अलार्गो स्थित आवासीय कार्यालय में मिले। उस दौरान उन्होंने यह बात कही है। जगन्नाथ महतो को ढुल्लू का राजनीतिक प्रतिद्वंद माना जाता है। संयुक्त राष्ट्र पहुंची Jharkhand की बेटी काजल। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र के मंच पर Jharkhand की बेटी ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। भारत के पिछड़े राज्यों में एक Jharkhand और यही बाल मजदूरी करने वाली बेटी काजल ने संयुक्त राष्ट्र में वैश्विक नेताओं के सामने बाल मजदूरों की पीड़ा को लेकर अपनी बात रखी। मौका था संयुक्त राष्ट्र की ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन समिट का। 20 साल की काजल ने गंभीरता से कहा है कि बाल श्रम और बाल शोषण को खत्म करने के लिए शिक्षा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है, इसलिए बच्चों को शिक्षा के अधिक से अधिक अवसर प्रदान करने होंगे और इसके लिए वैश्विक नेताओं को आर्थिक रूप से अधिक प्रयास करने चाहिए। कैश कांड के तीन विधायकों पर आज स्पीकर दल बदल की करेंगे सुनवाई। कोलकाता में कैश कांड में फंसे कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप पर चल रहे दल बदल मामले की सुनवाई गुरुवार को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो करेंगे। इन विधायकों पर हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ दूसरे विधायकों को ऑफर देकर दल बदल कराने का आरोप है। वहीं कांग्रेस विधायक अनूप सिंह व शिल्पा नेहा तिर्की की शिकायत के बाद विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने इन विधायकों के खिलाफ दल बदल की शिकायत स्पीकर से की थी। स्पीकर के न्यायाधिकरण में इस मामले की सुनवाई चल रही है। Cm Hemant का ऐलान, सुसज्जित छात्रावासों में रहेंगे छात्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि वह दिन बीत गया जब खंडहर जैसे छात्रावास में रहने को विवश थे वंचित वर्ग के विद्यार्थी। अब वे सुसज्जित छात्रावास में रहेंगे, जहां सभी सुविधाएं उपलब्ध होगी। राज्य गठन के बाद से जीर्णोद्धार की बाट जो रहे अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक छात्रावासों के जीर्णोद्धार का काम शुरू हो चुका है। टूटे फर्श, बरसात में छत से टपकता पानी, जीर्ण शीर्ण खिड़कियां और दरवाजे, बरसों से रंग रोगन को तरसते छात्रावास के भवन अब कल की बात हो गई है। आदिवासी छात्रावास आधुनिक आधारभूत संरचना से सुसज्जित नजर अपने आ रही है, जहां चमचमाता फर्श, स्वच्छ शौचालय, लाइब्रेरी, पानी व बिजली की व्यवस्था है।
खतियान के अनुसार ऑनलाइन जाति बनाने में हो रही समस्या, ग्रामीणों में रोष। पश्चिमी सिंहभूम के बंदगांव हुडंगदा पंचायत के लखीराम साई गांव में ग्राम मुंडा मंगल सरदार की अध्यक्षता में ग्रामीणों की बैठक हुई। बैठक में ग्रामीणों ने कहा है कि विद्यालय में बच्चों का जाति प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है। खतियान के अनुसार ऑनलाइन द्वारा जाति प्रमाण पत्र बनाने में बहुत सारी समस्या आ रही है। उन्होंने कहा, भरंडीहा मौजा थाना नंबर 614 के खाता नंबर अंठानवे एक सौ दो सोलह सत्रह एक सौ छियालीस एक सौ सैंतालीस में उन्नीस सौ चौंसठ में सर्वे में जाति भूमिज के स्थान पर खतियान में जाति सरदार लिख दिया गया है, जिस कारण ऑनलाइन जाति प्रमाण पत्र नहीं बन रहा है। रामगढ़ में सफाई के नाम पर आठ लाख के गहने ठगे। भुरकुंडा थाना क्षेत्र के सौदा बस्ती निवासी सीसीएल कर्मी सुदेश प्रसाद के घर की महिलाओं को गहना साफ कराना काफ़ी महंगा पड़ गया है। बता दें, दो साथी ठगों ने सफाई के नाम पर करीब आठ लाख रुपए की गहना ले उड़े। पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। भुक्तभोगी महिला प्रभा देवी व राम दुलारी देवी ने पुलिस को बताया है कि बुधवार को दो युवक बाइक से उनके मोहल्ले में पहुंचे थे। दोनों युवक मोहल्ले के चार पांच घरों में गए। इसी दौरान हमारे यहाँ भी पहुंचे। गेट पर ही खड़े होकर कहा कि वे लोग बर्तन साफ करने का काम करते हैं। उनकी बातों में आकर घर से एक कांसा का लोटा उन्हें साफ करने को दिया। उन लोगों ने केमिकल से लोटे को साफ करके दिखाया, जिसके बाद कुछ बर्तन भी साफ कराए। बातचीत में उन युवकों ने कहा है कि वे लोग सोने के गहने भी साफ करते हैं, जिसके बाद महिला उनकी बात में आ गई। भाकपा माओवादी संगठन के स्थापना दिवस को लेकर हजारीबाग में अलर्ट। भाकपा माओवादी नक्सली संगठन इक्कीस से सत्ताईस सितंबर तक स्थापना सप्ताह दिवस मना रहा है। स्थापना दिवस को लेकर हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे ने नक्सल प्रभावित क्षेत्र के सभी थाना व पिकेट को हाई अलर्ट किया है। जिले के सभी सरकारी संस्थान, पुल पुलिया, सड़क, रेलवे ट्रैक पर विशेष निगरानी रखने को कहा है। अपर पुलिस महानिदेशक Jharkhand सशस्त्र ने जिले के सभी एसपी व सभी समादेष्टा को अपने अपने जिला में सतर्कता बरतने को कहा है। नक्सली मुठभेड़ में घायल सीआरपीएफ जवान ने ली अंतिम सांस। चार दिन पूर्व चतरा जिले के प्रतापपुर थाना क्षेत्र में भाकपा माओवादी उग्रवादियों के साथ हुई मुठभेड़ में घायल हुआ सीआरपीएफ एक सौ नब्बे बटालियन का जवान चितरंजन कुमार गुरुवार की सुबह बलिदानी हो गए। उनका उपचार Ranchi के एक निजी अस्पताल में चल रहा था। चितरंजन कुमार को पैर और कमर में गोली लगी थी। बिहार के नालंदा जिला के रहने वाले थे। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी अविनाश कुमार ने चितरंजन की बलिदानी की पुष्टि की है। बता दें कि 18 सितंबर को चतरा जिले के प्रतापपुर और कुंदा थाना क्षेत्र के सीमान पर पुलिस और भाकपा माओवादी के बीच भीषण मुठभेड़ हुई थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.